नमस्कार, मैं डॉक्टर रितु सिंह आपका अपने चैनल अर्थात में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको मिलाती हूँ उर्दू के कद्दावर शख्सियत कहानीकार कृश्नचंदर से। पहले लेखक का परिचय प्राप्त करते हैं। आपका मूल नाम कृश्नचंदर था। आपका जन्म 23 नवंबर 1914 में और मृत्यु 8 मार्च 1977 को हुई थी। कृश्नचंदर उर्दू फ़िक्शन की वो कद्दावार शख्सियत हैं जिसकी कला में विविधता, रंगारंगी ताजगी, रूमानियत, वास्तविकता, विद्रोह, हास्य और व्यंग सभी कुछ शामिल है, जबकि रूमानी यथार्थवाद उनकी विशिष्टता है। कृश्नचंदर ने अपनी कहानियों और उपन्यासों के माध्यम से प्रगतिशील साहित्य का नेतृत्व किया और उसे विश्व मंच तक पहुंचा दिया। उन्होंने दर्जनों उपन्यास और 500 से अधिक कहानियां लिखी। अगर उनकी प्रमुख रचनाओं की बात करें तो उसमें एक गधे की आत्मकथा, गदर, शिकस्त, कहानी संग्रह युक्लिप्टस की डाली, अन्नदाता आदि कई रचनाएं हैं। इनकी, इन्होंने फिल्मों में भी काफ़ी लेखन किया था और जिन फिल्मों की इन्होंने पटकथा लिखी थी उनमें धरती के लाल, ममता, शराफत आदि प्रमुख हैं। कृश्नचंदर के पास एक शायर का दिल और एक चित्रकार की कलम है। कृश्नचंदर शुरू से ही प्रगतिशील आंदोलन से संबद्ध हो गए थे और 1938 में कलकत्ता में आयोजित अखिल भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के सम्मेलन में उन्होंने सूबा पंजाब के प्रतिनिधि की हैसियत से शिरकत की थी। कृश्नचंदर ने लगभग दो दर्जन फिल्मों के लिए कहानी संवाद लिखे। उनमें कुछ फिल्में चली भी, लेकिन एक फिल्म लेखक के रूप में वो बहुत ऊंचा स्थान नहीं पा सके। उन्हें कई सम्मान भी प्राप्त हुए थे, जिसमें 1966 में सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार और उन्नीस सौ उनहत्तर में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। आइए हम पढ़ते हैं उनकी लिखी बेहद संवेदनशील और मज़ेदार कहानी जामुन का पेड़। जामुन का पेड़ हमारी राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था पर एक करारा व्यंग है। एक आदमी तूफान में जामुन के पेड़ के नीचे दब जाता है। अब उसे बचाने के लिए पेड़ काटा जाए या न काटा जाए, इसी सवाल को सुलझाने के लिए प्रशासन और उसके कारिंदे कैसी कार्यशैली अपनाते हैं, वही व्यक्ति यहाँ लेखक ने दिखाया है। तो शुरू करते हैं कहानी जामुन का पेड़। रात को बड़ी जोर का झक्कड़ चला। सेक्रेटरीट के लॉन में जामुन का एक दरख्त गिर पड़ा। सुबह जब माली ने देखा तो उसे मालूम पड़ा कि दरख्त के नीचे एक आदमी दबा पड़ा है। माली दौड़ा दौड़ा चपरासी के पास गया, चपरासी दौड़ा दौड़ा क्लर्क के पास गया, क्लर्क दौड़ा दौड़ा सुपरिटेंडेंट के पास गया, सुपरिटेंडेंट दौड़ा दौड़ा बाहर लॉन में आया। मिनटों में गिरे हुए दरख्त के नीचे दबे हुए आदमी के गिर्द मजमा इकट्ठा हो गया। बेचारा जामुन का पेड़ कितना फलदार था, एक क्लर्क बोला।
इसकी जामुन कितनी रसीली होती थी, दूसरा क्लर्क बोला। मैं फलों के मौसम में झोली भर के ले जाता था। मेरे बच्चे इसकी जामुनें कितनी खुशी से खाते थे, तीसरे क्लर्क ने तकरीबन आब दीदा होकर कहा। मगर ये आदमी? माली ने दबे हुए आदमी की तरफ इशारा किया। हाँ, यह आदमी, सुपरिटेंडेंट सोच में पड़ गया। पता नहीं जिंदा है या मर गया, एक चपरासी ने पूछा। मर गया होगा, इतना भारी तना जिसकी पीठ पर गिरे वह बच कैसे सकता है, दूसरा चपरासी बोला। नहीं, मैं जिंदा हूं, दबे हुए आदमी ने बमुश्किल कराहते हुए कहा। जिंदा है, एक क्लर्क ने हैरत से कहा। दरख्त को हटाकर इसे निकाल लेना चाहिए, माली ने मशवरा दिया। मुश्किल मालूम होता है, एक काहिल और मोटा चपरासी बोला। दरख्त का तना बहुत भारी और वजनी है। क्या मुश्किल है, माली बोला। अगर सुपरिटेंडेंट साहब हुक्म दे तो अभी पंद्रह बीस माली, चपरासी और क्लर्क जोर लगाकर दरख्त के नीचे से दबे आदमी को निकाल सकते हैं। माली ठीक कहता है, बहुत से क्लर्क एक साथ बोल पड़े। लगाओ जोर, हम तैयार हैं। एकदम बहुत से लोग दरख्त को काटने पर तैयार हो गए। ठहरो, सुपरिटेंडेंट बोला, मैं अंडर सेक्रेटरी से मशवरा कर लूं। सुपरिटेंडेंट अंडर सेक्रेटरी के पास गया, अंडर सेक्रेटरी डिप्टी सेक्रेटरी के पास गया, डिप्टी सेक्रेटरी जॉइंट सेक्रेटरी के पास गया, जॉइंट सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी के पास गया, चीफ सेक्रेटरी ने जॉइंट सेक्रेटरी से कुछ कहा, जॉइंट सेक्रेटरी ने डिप्टी सेक्रेटरी से कुछ कहा, डिप्टी सेक्रेटरी ने अंडर सेक्रेटरी से कुछ कहा। एक फाइल बन गई। फाइल चलने लगी, फाइल चलती रही। इसी में आधा दिन गुजर गया। दोपहर को खाने पर दबे हुए आदमी के गिर्द बहुत भीड़ हो गई। लोग तरह तरह की बातें करने लगे। कुछ मनचले क्लर्कों ने मामले को अपने हाथ में लेना चाहा। वह हुकूमत के फैसले का इंतजार किए बगैर दरख्त को खुद से हटाने को तहैया कर रहे थे कि इतने में सुपरिटेंडेंट फाइल लिए भागा भागा आया। बोला, हम लोग खुद से इस दरख्त को यहाँ से हटा नहीं सकते। हम लोग महकमा तिजारत से मुतल्लिक हैं और दरख्त का मामला है जो महकमा ज़राअत की तहवील में है, इसलिए मैं इस फाइल को अर्जेंट मार्क करके महकमा ज़राअत में भेज रहा हूँ। वहाँ से जवाब आते ही इसको हटवा दिया जाएगा। दूसरे दिन महकमा ज़राअत से जवाब आया कि दरख्त हटवाने की जिम्मेदारी महकमा तिजारत पर आयद होती है। यह जवाब पढ़कर महकमा तिजारत को गुस्सा आ गया। उन्होंने फ़ौरन लिखा कि पेड़ को हटवाने या न हटवाने की जिम्मेदारी महकमा ज़राअत पर आयद होती है। महकमा तिजारत का इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है।
दूसरे दिन भी फाइल चलती रही। शाम को जवाब भी आ गया। हम इस मामले को हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के सुपुर्द कर रहे हैं, क्योंकि यह एक फलदार दरख्त का मामला है और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सिर्फ अनाज और खेती-बाड़ी के मामलों का फैसला करने का मजाज है। जामुन का पेड़ एक फलदार पेड़ है, इसलिए पेड़ हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के दायरे अख्तियार में आता है। रात को माली ने दबे हुए आदमी को दाल भात खिलाया। हालांकि लॉन के चारों तरफ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग कानून को अपने हाथ में लेके दरख्त को खुद से हटवाने की कोशिश न करें, मगर एक पुलिस कांस्टेबल को रहम आ गया और उसने माली को दबे हुए आदमी को खाना खिलाने की इजाज़त दे दी। माली ने दबे हुए आदमी से कहा, तुम्हारी फाइल चल रही है, उम्मीद है कल तक फैसला आ जाएगा। दबा हुआ आदमी कुछ न बोला। मालिक ने पेड़ के तने को गौर से देखकर कहा, हैरत गुजरी कि तना तुम्हारे कूल्हे पर गिरा, अगर कमर पर गिरता तो रीढ़ की हड्डी टूट जाती। दबा हुआ आदमी फिर भी कुछ न बोला। माली ने फिर कहा, तुम्हारा यहाँ कोई वारिस हो तो मुझे उसका अता पता बताओ, मैं उसे खबर देने की कोशिश करूंगा। मैं लावारिस हूँ, दबे हुए आदमी ने बड़ी मुश्किल से कहा। माली अफसोस जाहिर करता हुआ वहां से हट गया। तीसरे दिन हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट से जवाब आ गया। बड़ा कड़ा जवाब था और तंज आमेज। हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी अदबी मिजाज का आदमी मालूम होता था। उसने लिखा था, हैरत है, इस समय जब दरख्त उगाओ स्कीम बड़े पैमाने पर चल रही है, हमारे मुल्क में ऐसे सरकारी अफसर मौजूद हैं जो दरख्त काटने का मशवरा देते हैं, वह भी एक फलदार दरख्त को और फिर जामुन के दरख्त को, जिसके फल अवाम बड़ी रग़बत से खाते हैं। हमारा महकमा किसी हालत में इस फलदार दरख्त को काटने की इजाज़त नहीं दे सकता। अब क्या किया जाए, एक मनचले ने कहा। अगर दरख्त काटा नहीं जा सकता तो इस आदमी को काट कर निकाल लिया जाए। ये देखिए, उसी आदमी ने इशारे से बताया, अगर इस आदमी को बीच में से यानी धड़ के मकाम से काटा जाए तो आधा आदमी इधर से निकल जाएगा और आधा आदमी उधर से बाहर आ जाएगा और दरख्त वहीं का वहीं रहेगा। मगर इस तरह तो मैं मर जाऊंगा, दबे हुए आदमी ने एहतिजाज किया। यह भी ठीक कहता है, एक क्लर्क बोला। आदमी को काटने वाली तजवीज़ पेश करने वाले ने पुरजोर एहतिजाज किया, कड़ा विरोध किया। आप जानते नहीं हैं, आजकल प्लास्टिक सर्जरी के जरिए धड़ के मकाम पर इस आदमी को फिर से जोड़ा जा सकता है। अब फाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट भेज दिया गया। मेडिकल डिपार्टमेंट ने फ़ौरन इस पर एक्शन लिया और जिस दिन फाइल मिली उसे उसने उसी दिन इस महकमे का सबसे काबिल प्लास्टिक सर्जन तहकीकात के लिए भेज दिया।
सर्जन ने दबे हुए आदमी को अच्छी तरह टटोल कर उसकी सेहत देखकर खून का दबाव, सांस की आमद और रफ्त, दिल और फेफड़े की जांच करके रिपोर्ट भेज दी कि इस आदमी की प्लास्टिक सर्जरी का ऑपरेशन तो हो, तो हो सकता है और ऑपरेशन कामयाब भी हो जाएगा, मगर आदमी मर जाएगा। लिहाजा यह तजवीज़ भी रद्द कर दी गई। रात को माली ने दबे हुए आदमी के मुंह में खिचड़ी के लुकमे डालते हुए उसे बताया, अब मामला ऊपर चला गया है। सुना है कि सेक्रेटरिएट के सारे सेक्रेटरियों की मीटिंग होगी, इसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा। उम्मीद है सब काम ठीक हो जाएगा। दबा हुआ आदमी एक आह भरकर आहिस्ता से बोला, हमने माना कि तगाफुल न करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। माली ने अचंभे से मुंह में उंगली दबाई, हैरत से बोला, क्या तुम शायर हो? दबे हुए आदमी ने आहिस्ता से सिर हिला दिया। दूसरे दिन माली ने चपरासी को बताया। चपरासी ने क्लर्क को, क्लर्क ने हेड क्लर्क को। थोड़े ही अरसे में सेक्रेटरिएट में यह बात फैल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है। फिर क्या था, लोग ज़ौक दर ज़ौक शायर को देखने के लिए आने लगे। इसकी खबर सारे शहर में फैल गई और शाम तक मोहल्ले के शायर जमा हो गए। सेक्रेटरीट का लॉन भांत भांत के शायरों से भर गया। सेक्रेटरीट के कई क्लर्क और अंडर सेक्रेटरी तक जिन्हें अदब और शायर से लगाव था, रुक गए। कुछ शायर दबे हुए आदमी को अपनी गज़लें और नज़में सुनाने लगे। कई क्लर्क उससे अपनी गज़लों का इस्लाह लेने के लिए मुसीर होने लगे। जब यह पता चला कि दबा हुआ आदमी शायर है तो सेक्रेटरीट की सब कमेटी ने फैसला किया कि चूंकि दबा हुआ आदमी एक शायर है, लिहाजा इस फाइल का ताल्लुक न एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से है, न हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट से, बल्कि सिर्फ और सिर्फ कल्चरल डिपार्टमेंट से है। कल्चरल डिपार्टमेंट ने इस्तिदा की, कल्चर डिपार्टमेंट से इस्तिदा अर्थात गुजारिश की गई कि जल्द से जल्द इस मामले का फैसला करके बदनसीब शायर को इस सजरे सायादार से रिहाई दिलाई जाए। फाइल कल्चरल डिपार्टमेंट के मुख्तलिफ शोबों से गुजरती हुई अदबी अकादमी के सेक्रेटरी के पास पहुंची। बेचारा सेक्रेटरी उसी वक्त अपनी गाड़ी में सवार होकर सेक्रेटरीट पहुंचा और दबे हुए आदमी से इंटरव्यू लेने लगा। तुम शायर हो? उसने पूछा। जी हाँ, दबे हुए आदमी ने जवाब दिया। क्या तखल्लुस रखते हो? अवस। अवस? सेक्रेटरी जोर से चीखा, क्या तुम वही हो जिसका मजमुआ कलाम अवस के फूल हाल ही में शाया हुआ है? दबे हुए शायर ने इस बात से सिर हिलाया। क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो? सेक्रेटरी ने पूछा। नहीं। हैरत है, सेक्रेटरी जोर से चीखा, इतना बड़ा शायर, अवस के फूल का मुसन्निफ और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं है। उफ उफ, कैसी गलती हो गई हमसे। कितना बड़ा शायर और कैसा गोशा ए गुमनामी में दबा पड़ा है।
गुस्साए गुमनामी में नहीं, बल्कि एक दरख्त के नीचे दबा हुआ। बराए कर, करम, मुझे इस पेड़ के नीचे से निकालिए। अभी बंदोबस्त करता हूँ। सेक्रेटरी फ़ौरन बोला और फ़ौरन जाकर उसने अपने महकमे में रिपोर्ट पेश की। दूसरे दिन सेक्रेटरी भागा भागा शायर के पास आया और बोला, मुबारक हो, मिठाई खिलाओ, हमारी सरकारी अकादमी ने तुम्हें अपनी मरकजी कमेटी का मेंबर चुन लिया है। यह लो परवाना इंतखाब। मगर मुझे इस दरख्त के नीचे से तो निकालो, दबे हुए आदमी ने कराह कर कहा। उसकी सांस बड़ी मुश्किल से चल रही थी और उसकी आंखों से मालूम होता था कि वह शदीद तशन्नुज और करब में मुब्तला है। यह हम नहीं कर सकते, सेक्रेटरी ने कहा। जो हम कर सकते थे वह हमने कर दिया है, बल्कि हम तो यहाँ तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुम्हारी बीवी को वजीफ़ा दिला सकते हैं। अगर तुम दरख्वास्त दो कि हम यह भी कर सकते हैं। मैं भी जिंदा हूँ, शायर रुक रुक कर बोला, मुझे जिंदा रखो। मुसीबत यह है, सरकारी आदमी अकादमी का सेक्रेटरी हाथ मलते हुए बोला, हमारा महकमा सिर्फ कल्चर के मुतअल्लिक है, इसके लिए हमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को लिख दिया, अर्जेंट लिखा है। शाम को माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया, कल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आकर इस दरख्त को काट देंगे और तुम्हारी जान बच जाएगी। माली बहुत खुश था कि गो दबे हुए आदमी की सेहत जवाब दे रही थी, मगर वह किसी न किसी तरह अपनी ज़िंदगी के लिए लड़े जा रहा था। कल तक, सुबह तक किसी न किसी तरह इसे जिंदा रहना है। दूसरे दिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुल्हाड़ी लेकर पहुंचे तो उनको दरख्त काटने से रोक दिया गया। मालूम यह हुआ कि महकमाए खारजा से हुक्म आया है कि इस दरख्त को ना काटा जाए। वजह यह थी कि इस दरख्त को 10 साल पहले हुकूमत पिटोनिया के वज़ीर आज़म ने सेक्रेटरीट के लॉन में लगाया था। अब यह दरख्त अगर काटा गया तो इस अम्र का शदीद अंदेशा था कि हुकूमत पिटोनिया से हमारे ताल्लुकात हमेशा के लिए बिगड़ जाएंगे। मगर एक आदमी की जान का सवाल है, एक क्लर्क गुस्से से चिल्लाया। दूसरी तरफ दो हुकूमतों के ताल्लुकात का सवाल है, दूसरे क्लर्क ने पहले क्लर्क को समझाया। और यह भी तो समझो कि हुकूमत पिटोनिया हमारी हुकूमत को कितनी इमदाद देती है। क्या हम उसकी दोस्ती की खातिर एक आदमी की जिंदगी को भी कुर्बान नहीं कर सकते? शायर को तो मर जाना चाहिए, बिलाशुबा। अंडर सेक्रेटरी ने सुपरिटेंडेंट को बताया, सुबह वजीर आजम बाहर मुल्कों के दौरे से वापस आ गए हैं। आज चार बजे महकमाए खारजा इस दरख्त की फाइल उनके सामने पेश करेगा। जो वह फैसला देंगे वही सबको मंजूर होगा। शाम पाँच बजे खुद सुपरिटेंडेंट शायर की फाइल लेकर उसके पास आया। सुनते हो? आते ही खुशी से फाइल हिलाते हुए चिल्लाया, वजीर आजम ने दरख्त को काटने का हुक्म दे दिया है और इस वाकये की सारी बैनुल अक़वामी जिम्मेदारी अपने सिर पर ले ली है। कल वह दरख्त काट दिया जाएगा और तुम इस मुसीबत से छुटकारा हासिल कर लोगे। सुनते हो?
आज तुम्हारी फ़ाइल मुकम्मल हो गई है, सुपरिटेंडेंट ने शायर के बाजू को हिला हिला कर कहा। मगर शायर का हाथ सर्द था, आंख की पुतलियां बेजान थीं और चींटियों की एक लंबी कतार उसके मुंह में जा रही थी। उसकी ज़िंदगी की फ़ाइल मुकम्मल हो चुकी थी। शुक्रिया।